नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त नवीन और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Naveen nature life. तो दोस्तों आज बात करेंगे इस sucker fish के फ़ायदे और नुकसान के ऊपर। तो जितनी जल्दी हो सके भाइयों को भाई सही सही अपने अनुभव के तौर पर मैं आपको सही राय दूंगा, क्योंकि भाई जो प्रोफेशनल रूप से अपना भाई फ़िश कीपिंग का काम करते हैं, फ़िश शॉप वाले हैं भाई, उनको तो भाई ज्ञान तो होता है, मैं मान, मान, मानता हूँ इस बात को, लेकिन भाई जो अनुभव है, अनुभव की बात दूसरी होती है, जो अनुभव करके देख लेता है। क्योंकि कई फ़िश शॉप वालों का ये है कि उनको फ़िश बेचने से मतलब होता है। तो मैं आज आपको sucker fish के बारे में बिल्कुल सही राय दूंगा कि भाई sucker fish रखना आपके लिए फ़ायदे के कार्य है या नुकसान देगा आपको। तो इसमें दोनों ही बातें हैं भाई, मैं आपको बताऊंगा सीधी बात, और ये बिल्कुल मेरा रियल फैक्ट भाई अपना अनुभव के बाद बता रहा हूँ, मैं अपने वैसे नहीं बता रहा कि भाई दुकान वाले क्या कहते हैं या शॉप फ़िश रखने वाले क्या बात कहते हैं। मैं ये सब बातें अपने अनुभव के तौर पर बताता हूँ। और भाई मेरा मानना तो यही है कि भाई हाँ, सभी लोगों को ज्ञान होगा, लेकिन अनुभव शायद ज्ञान से बढ़कर होता है। आप वास्तविक रूप से जिस चीज़ को देख लेते हैं उसके लिए। तो भाई आज मैं sucker fish के बारे में आपको बताता हूँ कि इसको रखना भाई फ़ायदेमंद होगा या आपके लिए नुकसानदायक होगा। तो भाई इसमें दोनों ही बातें हैं sucker fish के लिए। ये आपके लिए फ़ायदा भी करेगी और भाई इसका कुछ नुकसान भी है। तो मैं आपको दिखाता हूँ भाई अपनी sucker fish कहाँ छिप गई थोड़ी। ये देखो इस फिल्टर के पीछे है वो, फ़िलहाल मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो भाई इस साइड ये अभी साफ़ करने की लग रही है थोड़ा। तो इसका भाई फ़ायदा तो ये है कि एक्वेरियम में भाई जो भी काई लग जाती है, आपका एक्वेरियम या ऐसी जगह रखा है कि जहाँ ज़्यादा धूप आए तो वहाँ तुरंत एक्वेरियम में काई गिलास के लगने लग जाएगी। तो ये उस काई को साफ़ करने का बहुत बढ़िया काम करती है sucker fish. और इन जो भी आर्टिफिशियल आप गमले वमले लगाते हो या ये पेबल्स वगैरह यूज करते हो, जो भी ये टॉय वगैरह यूज करते हो, तो इनका साफ़ करने का भाई बहुत बढ़िया काम करती है sucker fish. ये तो बिल्कुल रियल फैक्ट है भाई, ये सफाई तो बिल्कुल करती है। लेकिन इसकी कुछ बातें हैं कि यदि आपकी sucker fish को ज़्यादा खाना डाल दिया, ये ज़्यादा यदि खाने लग गई, या यानी मैं बाहर का फूड की बात कर रहा हूँ, तो ये आपकी काई साफ़ करना बंद कर देगी, ये भी बात है। क्योंकि इसका पेट जब भरा होगा तो ये बस नॉर्मल बस सफाई करेगी, नॉर्मल खाएगी या फिर खाना बंद कर देगी, ये एक साइड में चिपकी रहेगी सुस्त सी होकर। ये बात है भाई। इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप अपनी sucker fish को खाना देना ही बंद कर दें भाई, ये ऐसा भी मत करना। तो एक तो ये बात है, और दूसरी बात है भाई, ये तो सही है कि एक्वेरियम को साफ़ तो करती है, लेकिन भाई जो इसका वेस्ट है ना, जो ये खाने के बाद जो पोटी करती है एक्वेरियम में, उसकी गंदगी मेरे को इन और मछलियों से ज़्यादा लगी। यानी ये और मछलियों से ज़्यादा वेस्ट, यानी ख़राब प्रकार का वेस्ट ये पानी में छोड़ती है, जिससे पानी ज़्यादा इन मछलियों से ज़्यादा इसकी पोटी से, इसके वेस्ट से ज़्यादा गंदा होता है। ये एक बात है sucker fish की। दूसरी बात, यदि इसकी साइज़ छोटी है तो भाई ये सही काम करेगी, यानी आपकी मछलियाँ और मछलियाँ हैं उनकी साइज़ के हिसाब से ही आप sucker fish रखें। अगर ये उनकी मछलियों के हिसाब से, मतलब दूसरी मछलियों के हिसाब से बड़ी है, तो भाई ये मछलियों के लिए नुकसानदायक भी हो सकती है। वो कैसे कि भाई ये कभी-कभी मछलियों पर अटैक भी कर देगी, यदि ये ज़्यादा भूखी रही या अन्य किसी कारणों से चिड़चिड़ी स्वभाव की यदि हो गई तो ये अटैक भी कर देगी। इसके कारण से या तो आप sucker fish छोटी रखें या फिर sucker fish के साथ आप छोटी फ़िश न रखें, वरना ये कभी-कभी अटैक भी कर देती है। ये, ये ऐसा नहीं है कि हर बार ये अटैक करती है, लेकिन हाँ संभावना हो सकती है कभी-कभी कर देगी। यदि इसकी साइज़ से छोटी मछलियाँ जैसे गप्पी, मोली या और भी दूसरी मछलियाँ कुछ ऐसी होती हैं जो छोटी होती हैं, यदि यह बड़ी sucker fish उनको एक बार यदि पकड़ लेगी तो यानी सक एक बार करने के बाद उनको वो छोड़ेगी ही नहीं, वो खूब छुटाने की कोशिश करेंगे और ये उससे चिपकी रहेगी और उसको सक करने लग जाएगी बार बार। यदि आपकी मछली एक्वेरियम में बीमार मछलियाँ पड़ी हैं तो उनके ऊपर भी संभावना हो सकती है कि ये उनको भी सक करने लग जाए, यानी जो एक कोने में पड़ी रहती हैं, सुस्त हैं या मर गई हैं, तो उसका भी खतरा है। इस प्रकार से भाई इसके कुछ नुकसान हैं। तो भाई मैं तो मैं तो आपको ये सलाह दूँगा कि आप ज़्यादा बड़ी sucker fish भी एक्वेरियम में न रखें, और यदि आप मेंटेनेंस एक्वेरियम का अपने टाइम टू टाइम करते हैं या किसी उपकरण से या अपने हाथ से एक्वेरियम की सफाई कर देते हैं, गिलास वगैरह की बिल्कुल, और सही जगह पर यानी कम छाया के अंदर आपका एक्वेरियम रखा हुआ है, काई कम बनती है आपके एक्वेरियम में, तो मैं तो ये कहूँगा कि भाई आप sucker fish न भी रखें तो भी आपको कोई नुकसान होने वाला नहीं है। लेकिन यदि आपके एक्वेरियम में काई ज़्यादा लगती है तो भाई sucker fish रख सकते हैं, और मैं ये सलाह दूँगा कि आप छोटी sucker fish ही रखें, ज़्यादा बड़ी sucker fish न रखें, उनको टाइम से या चेंज करते रहें। तो भाई इस तरह से कि इसे भाई बस ये ये इसके फ़ायदे नुकसान है कि सबसे ज़्यादा नुकसान तो मेरे को देखने को मिला कि इसकी जो वेस्ट है पोटी, वो और मछलियों से ज़्यादा गंदगी करती है पानी में, ये रियल फैक्ट है। हाँ ये भी सच है कि ये एक्वेरियम का ग्लास वगैरह भाई साफ़ भी करती है। तो ये दोनों प्रकार से इसके फ़ायदे भी हैं और नुकसान भी है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आप और मछलियाँ रख रहे हैं, एक्वेरियम रख रहे हैं तो sucker fish को रखना ज़रूरी ही है, ऐसी भी ज़रूरी नहीं है।
यदि आप पंद्रह या बीस दिन में पूरे एक्वेरियम की सफाई खुद अपने हाथों से या उपकरण की सहायता से बढ़िया क्लीन करते हैं जो भी, तो कोई ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि भाई आप sucker fish को रखें। लेकिन ये पेबल्स वगैरह, पत्थर वगैरह ये बढ़िया भाई अपने से साफ़ नहीं भी होने पाते भाई, तो sucker fish रख, रख भी सकते हैं। तो बस भाई आज की वीडियो में इतनी जानकारी। और किसी भाई को कुछ यदि डाउट हो तो भाई कमेंट में अपनी राय दे सकता है या अपना सजेशन मेरे को दे सकता है। और वैसे मैं प्रोफेशनल भाई कार्य करने वाला हूँ नहीं, ये सब बातें मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ भाई।